फौजी की कहानी एक दिल को छू लेने वाली कहानी है, जिसमें मानवीय स्वभाव की उस पहलू को दर्शाया गया है जो स्वार्थ से परिपूर्ण है। ये एक सैनिक की कहानी है जो अपनी जान पर खेलकर देश के लिए लड़ता है, मगर उसके बाद उसके जीवन और अपने करीबियों की दिल में छुपी वास्तविकता का पता चलता है, जो उसे झकझोर देती है। ये कहानी एक ऐसे सैनिक की है जो वियतनाम के युद्ध के लिए गया था। युद्ध समाप्त होने के बाद जब उसके घर लौटने की बारी आई तो उसने अपने माता पिता को सैन फ्रांसिस्को से फ़ोन किया, माँ और पिताजी, मैं घर आ रहा हूँ, लेकिन घर आने से पहले मुझे आपसे एक ज़रूरी बात पूछनी है। मेरा एक दोस्त है जिसे मैं अपने साथ घर लाना चाहता हूँ, क्या मैं उसे घर ला सकता हूँ? बिल्कुल बेटा, ये कोई पूछने की बात है, हमें तुम्हारे दोस्त से मिलकर बहुत खुशी होगी, माता पिता ने जवाब दिया। लेकिन पहले एक बात आप लोग जान लें, सैनिक बोलता गया, युद्ध में वह बहुत बुरी तरह घायल हो गया है। उसने एक बारूदी सुरंग पर पैर रख दिया था और उसमें उसने अपना एक हाथ और पैर गंवा दिया है। उसके पास कोई जगह नहीं है जहाँ वो जा सके, इसलिए मैं उसे अपने साथ रहने के लिए लाना चाहता हूँ। उसकी यह बात सुनकर उसकी माँ बोली, बेटा, तुम्हारे दोस्त के बारे में हमें बहुत दुख हुआ। हो सकता है हम उसके रहने के लिए कोई जगह तलाश कर सकें। सैनिक बोला, नहीं माँ, मैं चाहता हूँ वह हमारे साथ ही रहे। पिता ने कहा, लेकिन बेटा, तुम समझ नहीं रहे हो कि तुम क्या चाह रहे हो। इस तरह का अपाहिज व्यक्ति हमारे लिए कितना बड़ा बोझ होगा। हमारी अपनी ज़िंदगी है जीने के लिए और हम नहीं चाहते कि इस तरह की कोई परिस्थिति हमारी ज़िंदगी में दखल दे। मेरे इस हिसाब से तुम्हें अकेले घर आना चाहिए और अपने दोस्त को वहीं छोड़ देना चाहिए। वह अपनी ज़िंदगी जीने के लिए कोई ना कोई रास्ता निकाल ही लेगा। यह सुनकर उस सैनिक को बहुत दुख हुआ और उसने फ़ोन रख दिया। कुछ दिनों बाद उसके माता पिता को सैन फ्रांसिस्को की पुलिस से एक संदेश मिला, जिसमें उन्हें बताया गया कि उनके बेटे की एक बिल्डिंग से गिरकर मौत हो गई है। पुलिस के हिसाब से यह एक सुसाइड केस था। दुखी माता पिता ने तुरंत ही सैन फ्रांसिस्को के लिए फ़्लाइट बुक कराई और वहाँ पर पहुँच गए। वहाँ उन्हें शहर के मुर्दाघर में ले जाया गया ताकि वे अपने बेटे की पहचान कर सकें। उन्होंने उसकी पहचान कर ली, किंतु यह देखकर उनकी कंपकंपी छूट गई कि उनके बेटे का बस एक हाथ और एक पैर ही था। दोस्तों, इस कहानी में जो माता पिता हैं, वे हम में से बहुत से लोगों की तरह हैं, जो अपनी सुविधाओं को सबसे अधिक महत्व देते हैं और वे उन लोगों से प्यार करना और रहना या समय बिताना चाहते हैं जो दिखने में अच्छे हैं, स्वस्थ हैं या फिर जिनके साथ रहकर उन्हें अच्छा लगता है। वे ऐसे लोगों को पसंद नहीं करते जो देखने में स्वस्थ नहीं हैं, सुंदर या स्मार्ट नहीं हैं या जिनके साथ वे मज़े से नहीं रह सकते हैं, जो किसी न किसी रूप में उनके लिए असुविधाजनक हैं। वे ऐसे लोगों से दूरी बनाकर ही रहते हैं। लेकिन कभी-कभी उनके इस व्यवहार के कारण उनके सामने ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न हो जाती हैं जब उन्हें बहुत पछताना पड़ता है। आइए लोगों को वे जैसे हैं वैसे ही अपनाएँ और ज़रूरत पड़ने पर उनकी मदद करें। इस कहानी में सैनिक बेटे ने अपने माँ बाप को अपनी हालत का बयां करा था, लेकिन उसने अपने दोस्त का नाम लिया था। जब माँ बाप का ऐसा रवैया देखा तो उसे बहुत दुख हुआ और उसने अपने आप को बोझ समझा, अपने माता पिता पर बोझ समझा और उसने अपनी जान ही गंवा दी। तो हमें व्यवहार इस प्रकार का करना चाहिए जैसा हम अपनों के साथ करते हैं। दूसरों से भी यदि वैसा व्यवहार करें तो हमें पछताने का, दुखी होने का मौका ही नहीं मिलता। आज वह माँ बाप एक पुत्र को खो चुके हैं, एक सैनिक पुत्र को। आशा करती हूँ आपको यह कहानी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें और यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल बटन भी प्रेस कर दें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।